Hello friend, welcome to YouTube channel civil foundation. Friend, हम इस वीडियो में टेराकोटा के बारे में कुछ डिटेल देंगे। इस वीडियो से पहले एक और टेराकोटा का वीडियो बना हुआ है। आप सभी भाई चैनल पर आइए, विजिट कीजिए और टेराकोटा का क्या डिटेल है उसको देखेंगे तो पता चलेगा कि टेराकोटा का इंस्टॉलेशन कैसे किया जाता है, कैसे लगाया जाता है। वैसे भी मैं इस वीडियो को बनाने का मकसद ये दे रहा हूँ कि इसमें किस तरह से टेराकोटा का फ्रेमिंग किया गया है और टेराकोटा को बाई स्क्रू कैसे लगाया गया है और इसका किस तरह से प्रोसेस। और ये एलिवेटर जो देख रहे हैं, आरएसपी बोलते हैं इसको, जो हाई राइजर बिल्डिंग में काम करने के लिए बहुत बेहतरीन ये मशीनरी है। सामने आपको देखने के लिए मिल रहा है कि ये 11th floor का बिल्डिंग है। इसमें आरएसपी के ज़रिए ये सब टेराकोटा लगाया जा रहा है। फ्रेमिंग आप देख रहे हैं साइड में और सेंटर में और भी जीआरसी का इसका डेकोरेशन होगा, जो बिल्डिंग का लुक बढ़ाने के लिए अच्छा रहता है। जो जीआरसी इस बीच में लगेगा उसका भी एक वीडियो हम अलग से बना करके इस चैनल पर अपलोड करेंगे। इस वीडियो में बताने का मकसद यही है कि फ्रेमिंग जो सामने देख रहे हैं, जो भी फ्रेमिंग अल्युमिनियम चैनल जो है, इसको स्क्रू से टाइट करके वॉल में अलाइनमेंट करके और जिस साइज़ में टेराकोटा है उसी साइज़ में इसका फ्रेमिंग करके और एक एक पीस को बैठाया गया है। सामने आपको देखने के लिए अब इस इसमें आपको साइज़ के बारे में कुछ डिटेल मैं दूंगा और उससे भी क्लियर डिटेल चाहिए तो इस वीडियो से पहले जो वीडियो अपलोड हुआ है इस चैनल पर, उसमें आप देख सकते हैं कि टेराकोटा का साइज़ क्या है, कौन-कौन सा साइज़ में चाइना का ये मटेरियल है, चाइना प्रोवाइड करती है और प्रोडक्ट करती है। इसका वेट बिल्कुल नथिंग के बराबर है, बिल्कुल उसमें कोई वेट नहीं है, बिल्कुल हल्का क्वालिटी का ये टेराकोटा टाइल्स है। इसका साइज़ के बारे में इसमें बताते हैं कि 800 बाई 450, 800 बाई तीन सौ पच्चीस ऐसे करके इसका सब साइज है। जिस जिस साइज में जहाँ जहाँ ज़रूरत पड़ता है वैसे इसको फैब्रिकेशन भी कर सकते हैं बाई ग्राइंडर। बाई ग्राइंडर करके जिस तरह का आपको साइज चाहिए बना सकते हैं, लेकिन उसमें बाई ग्राइंडर के फैब्रिकेशन में कुछ डिफरेंट आता है जो आपको नुकसान भुगतना पड़ेगा जो बिल्डिंग में लगाया जाता है। तो फ्रेंड, इस चैनल पर हम छोटा-छोटा टॉपिक लेकर के बहुत बढ़िया जानकारी, बढ़िया नॉलेज लेकर के आते हैं कि चैनल पर जो भी भाई आएँ, विजिट करें तो कुछ नॉलेज, कुछ जानकारी ले करके ही जाएं। मेरा वीडियो बनाने का मकसद यही है कि कंस्ट्रक्शन लाइन में, सिविल लाइन में, बिल्डिंग लाइन में कौन सा काम किस तरह से किया जाता है, वही सब डिटेल इस चैनल पर आपको मिलेगा। तो फ्रेंड, इस वीडियो से बस इतना ही जानकारी देंगे। वीडियो अच्छा लगा तो इसको लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। वीडियो शुरू से देखने के लिए थैंक्स एंड टेक केयर।